बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to PakInfoportal. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सैमसंग के recently launched smartphone Samsung Galaxy S20 FE यानी कि Samsung Galaxy S20 fan edition की unboxing और इसका रिव्यू। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सैमसंग एक बहुत ही रिनाउंड हार्डवेयर मैन्युफैक्चरर है। इनकी फ्लैगशिप सीरीज़ में सैमसंग गैलेक्सी नोट और गैलेक्सी S series बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर रही हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ फ्लैगशिप devices की प्राइसेस भी बहुत ही ज़्यादा हाई होती जा रही हैं। ऐसे में सैमसंग गैलेक्सी S20 FE एक बहुत ही अच्छा एडिशन है। सैमसंग ने बाकी मैन्युफैक्चरर्स को टफ कंपटीशन देने के लिए बहुत ही अच्छी प्राइस टू फीचर रेशो के साथ मोबाइल फ़ोन लॉन्च किया है। इसके कुछ फीचर्स आपको बताते हैं। फ़ोन में 4500 mAh की बड़ी बैटरी है जो कि 25 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। अनफॉर्चुनेटली बॉक्स में सिर्फ 15 वाट का चार्जर आता है। इसके अलावा इसकी फ़ोन आपको वायरलेस चार्जिंग और रिवर्स वायरलेस चार्जिंग की सहूलत भी प्रोवाइड करता है। IP68 water and dust resistance के साथ 8 GB RAM और 128 GB की UFS 3.1 fast storage के साथ आता है। 6.5 इंच की सुपर AMOLED 1080 by 2400 pixels की स्क्रीन रेजोल्यूशन के अलावा इसमें आपके पास इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर जो कि ऑप्टिकल वर्जन है वो आता है। इस फ़ोन की एक बहुत ही ख़ास बात इसका 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले है। ये फ़ोन एक्सोनस 990 जो कि 7 नैनोमीटर की सैमसंग की SoC है उसके साथ पाकिस्तान में लॉन्च किया जा रहा है। पाकिस्तान में ये 8 GB RAM और 128 GB storage के साथ आता है। इस फ़ोन का 5G model Snapdragon processor के साथ आता है, लेकिन वो पाकिस्तान में लॉन्च नहीं किया जा रहा। ये फ़ोन 6 मुख्तलिफ रंगों में आता है। पाकिस्तान में ऑरेंज कलर लॉन्च नहीं किया जा रहा। पाकिस्तान में जो कलर्स लॉन्च किए जा रहे हैं उनमें cloud red, cloud navy, cloud mint, cloud lavender और क्लाउड वाइट हैं। इस फ़ोन को पाकिस्तान में बहुत ही ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है। अब Samsung Galaxy S20 fan edition के एड्स जो जिसमें BTS के dynamite song को यूज़ किया गया है उसे आप मुख्तलिफ TV channels के ऊपर देख सकते हैं। इसके अलावा आप samsung pakistan के इंस्टाग्राम पेज के ऊपर भी देख सकते हैं कि बहुत सारे पाकिस्तान के यूट्यूबर्स और मेन स्ट्रीम एक्टर्स इस फ़ोन को प्रमोट कर रहे हैं। कैमरास की बात करें तो ये बहुत ही अच्छी प्रोपोर्शन में कैमरास के साथ आ रहा है। इसमें आपके पास सेल्फी कैमरा 32 MP का है जिसमें आप 4K eight 30 और 60 FPS के साथ रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और इसमें आपके पास जायरो की इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन है। जबकि आपका जो मेन कैमरे की अगर हम बात करते हैं तो 12 MP का इसका मेन कैमरा है जो कि 26 mm वाइड है और ड्यूअल पिक्सल के साथ आता है और इसमें आपके पास ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन भी आ रही है। जबकि टेलीफोटो लेंस इसका 8 MP का है और उसमें भी आपके पास ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन है जो कि आपको 3 टाइम्स ऑप्टिकल जूम देता है और 30 टाइम्स स्पेस जूम की फैसिलिटी आपके पास आ जाती है। इसके अलावा आपके पास तीसरा कैमरा इसमें अल्ट्रा वाइड का है जो कि 12 मेगापिक्सल्स का है। दोस्तों, तो इसमें यहाँ पर आपके पास कैमरास की डोमेन में कतई कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया। यूजुअली बहुत ही कॉस्टली फ़ोन्स होती हैं, उनमें भी आपके पास ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं आ रही होती, यहाँ पे आपके पास आ रही है। इस फ़ोन में एंड्रॉयड 10 और One UI 2.5 के साथ आ रहा है। इसमें आपके पास एक्सिनोस का 990 प्रोसेसर है। ये वही प्रोसेसर है जो आपके पास S20 ultra या Note 20 Ultra में आपके पास आ रहा होता है। इसके अलावा ये ड्यूअल स्पीकर्स यानी कि जो आपके पास स्टीरियो स्पीकर्स हैं वो आ रहे हैं इसमें। अनफॉर्चुनेटली 3.5 mm का ऑडियो जैक इसमें आपके पास नहीं आता। तो दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं unboxing की तरफ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये मैंने जहाँ से मंगवाया है ये वेबसाइट samsung pakistan की वेबसाइट के ऊपर लिंक थी S20 FE को प्री ऑर्डर करने के लिए। बहुत पुरानी वेबसाइट तो नहीं है, लेकिन सैमसंग की वेबसाइट पर फीचर होने की वजह से डेफिनेटली यूजर्स का ट्रस्ट जो है वो कस्टमर्स का बिल्ड होगी। ये प्री ऑर्डर स्टॉक है, जिसका मतलब है कि हमें सैमसंग की गैलेक्सी फिट 2 की वॉच भी इसमें साथ मिलेगी। और ये फ़ोन आपको पता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि PTA से आपका फ़ोन अप्रूव हो, तो ये फ़ोन PTA से तस्दीक शुदा है। अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसके ऊपर सैमसंग का ऑफिशियल प्रोडक्ट का लोगो लगा हुआ है। बॉक्स के ऊपर आपको S20 लिखा हुआ नज़र आ रहा है। फैन एडिशन के लिए FE आपको उस तरह से हाईलाइटेड नहीं है। अब हम बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे आपके पास एक सील है जिसे हम ओपन कर रहे हैं। आप देख सकते हैं सबसे पहले आपके पास मोबाइल फ़ोन डिवाइस है। ये फ़ोन मैंने नेवी ब्लू कलर में ऑर्डर किया है। फ़ोन आपके पास प्री अप्लाइड प्रोटेक्टर के साथ आता है, स्क्रीन प्रोटेक्टर के साथ। इसके बाद बॉक्स के ऊपर वाली साइड पे आपके पास पेपर वर्क और सिम इजेक्टर टूल है। आपके पास 15 वाट का चार्जर आता है और USB type C की केबल आती है। इस फ़ोन में आपके पास ईयरफोन्स नहीं आते। तो हम फ़ोन को ऑन कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास पावर बाय एंड्रॉयड आ रहा है। अब हम इसे सेटअप कर लेते हैं। अब मैं इसमें सिम इंसर्ट करता हूँ इसे सेटअप करने के लिए। आप ये देख सकते हैं कि फ़ोन कुछ प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स के साथ आ रहा है। आप इसमें मोशन स्मूथनेस को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, यानी कि हायर रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट को यूज़ कर सकते हैं। इस फ़ोन में Note 20 Ultra की तरह अडेप्टिव रिफ्रेश रेट तो नहीं है, लेकिन स्टिल हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मे बी सैमसंग आपके पास सॉफ्टवेयर के थ्रू इसको ऐड कर दे। आप देख सकते हैं कि ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर को कॉन्फ़िगर करने के बाद आप बहुत ही आसानी से फास्टली अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं 120 हर्ट्ज़ डिस्प्ले की वजह से बहुत ही फास्ट स्क्रॉलिंग है, लेकिन 30 फ्रेम पर सेकंड स्क्रीन के ऊपर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप इसे विटनेस नहीं कर सकते अनलेस कि आप इसको इन पर्सन यूज़ करें। अब हम कैमरास का ओवरव्यू ले लेते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके पास अगर हम वीडियो मोड में आते हैं तो आपके पास नॉर्मल लेंस है, अल्ट्रा वाइड है और उसके बाद आपके पास टेलीफोटो लेंस है। और टेलीफोटो में भी आपके पास अप टू 40x आ रहा है, जो कि डेफिनेटली डिजिटल जूम है। ऑप्टिकल जूम आपके पास 3x तक आता है। इसके अलावा इसमें डिफरेंट मोड्स हैं पिक्चर के लिए। इसका बहुत अच्छा ब्राइट एमोलेड डिस्प्ले है, स्टीरियो स्पीकर्स के साथ बहुत ही अच्छी साउंड क्वालिटी आपके पास आती है। स्क्रोलिंग आप चेक कर सकते हैं, इंतहाई स्मूथ आपके पास रिफ्रेश रेट की वजह से स्क्रोलिंग है। ये फ़ोन आपको पता ही है एंड्रॉयड 10 के साथ आ रहा है और सैमसंग ने अपने दीगर फ्लैगशिप्स की तरह इसे भी ऐड किया हुआ है उन devices में जिसे सैमसंग कहता है कि वो 3 साल तक एंड्रॉयड की मेजर अपडेट्स देगा, यानी कि आप आराम से इस फ़ोन को लेके 3-4 साल तक चला सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं कि मैंने सैमसंग की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी मेंशन कर दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और आप कैमरास का या दीगर फीचर्स का इन डेप्थ रिव्यू चाहते हैं तो ज़रूर मुझे कमेंट में बताइए। I will be very glad to make that for you. उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगली किसी वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।